टाइगर, इसके पास ग्रेनेड है।
तो क्या हुआ?
उसका पिन मेरे पास है।
Shahrukh Khan और Salman Khan इन दिनों चर्चा का विषय बने हुए हैं। Shahrukh Khan की फिल्म पठान जनवरी में रिलीज हुई थी, जिसने बॉक्स ऑफिस पर जमकर धमाल मचाया था। वहीं अभी कुछ दिनों पहले Salman Khan की फिल्म किसी का भाई किसी की जान रिलीज हुई है। अब ये दोनों सितारे अपनी आने वाली फिल्म Pathan Vs Tiger को लेकर चर्चा में हैं। इस फिल्म में एक बार फिर से दोनों का एक्शन अवतार देखने को मिलने वाला है। वहीं मेकर्स भी Pathan Vs Tiger को बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ना चाह रहे हैं। अब इस फिल्म को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर है कि Pathan Vs Tiger में Deepika Padukone और Katrina Kaif नजर आने वाली हैं। बता दें कि इससे पहले कटरीना सलमान संग टाइगर फ्रेंचाइजी में नजर आ चुकी हैं। वहीं दीपिका आखिरी बार Shahrukh Khan के साथ पठान में दिखी हैं। अब ये दोनों 24 जनवरी से इस फिल्म की शूटिंग करेंगे। दोनों अभिनेत्रियां इस फिल्म में अपनी पुरानी भूमिकाएं ही निभाएंगी। सिद्धार्थ आनंद इस बहुचर्चित फिल्म का निर्देशन करेंगे। उन्होंने इस फिल्म के लिए पठान के कुछ शॉट्स भी रिलीज थे, जिसमें शाहरुख और सलमान के दोबारा साथ आने को दिखाया गया था। Pathan vs Tiger release date तो अभी सामने नहीं आई है, लेकिन इस फिल्म को लेकर अभी से बज बना हुआ है।